हेलो एवरीवन, ये इस चैप्टर का सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। वहां पर क्लिक करके आप इस चैप्टर का फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए सेकंड पार्ट अब शुरू करते हैं।
मोहम्मद शाह का जो 30 साल लंबा चला शासन था, यानी 1719 से 1748 तक, वो इस साम्राज्य को बचाने का आखिरी मौका था। हालांकि इस समय में 1707 से लेकर 1720 तक जिस तरह के चेंजेस हुए थे, उस तरह के कोई क्विक चेंज यानी कि कोई तेज़ी से बदलाव नहीं हुए थे। जब उसका शासनकाल शुरू हुआ,
उसके शासनकाल में मुगलों का सम्मान लोगों के बीच में एक इम्पॉर्टेंट पॉलिटिकल फैक्टर यानी एक महत्वपूर्ण राजनीतिक कारक था, यानी कि जिस कारण से मुगलों का शासन अभी भी बना हुआ था, मुगलों की जो इज्जत थी वो भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर थी। मुगलों की सेना और खासकर उनकी तोपें वो अभी भी एक बड़ी शक्ति बनी हुई थी। उत्तरी भारत में एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रशासन खराब हो चुका था, लेकिन अभी तक पूरी तरह टूटा नहीं था। जो मराठा सरदार थे वो अभी तक केवल दक्षिण तक ही सीमित थे और जो राजपूत राजा थे उनकी विश्वसनीयता, उनकी वफादारी अभी तक मुगलों के प्रति थी। यदि कोई शक्तिशाली या दूरदर्शी शासक होता तो सामंतवाद के कारण यानी सामंतों के कारण अपने ऊपर आने वाले खतरे को समझ के उस परिस्थिति से खुद को अभी भी बचा सकता था। लेकिन मोहम्मद शाह में वो क्वालिटी नहीं थी। मोहम्मद शाह वैसा आदमी नहीं था। वो दिमागी तौर पर कमजोर था, यानी उसमें मानसिक शक्ति नहीं थी। ओछा था और अय्याश था, यानी बस जीवन में आमोद प्रमोद करना ही उसका लक्ष्य था। मोहम्मद शाह ने अपने शासन के मामलों को नजरअंदाज किया, बजाय कि इसके कि वो काबिल वजीरों को पूरा सपोर्ट देता, वो भ्रष्ट और बेकार चापलूसों के बुरे असर में आ गया और अपने ही मंत्रियों के खिलाफ वो साजिशें करने लगा। यहाँ तक कि जो उसके पसंदीदा दरबारी थे, वो जो रिश्वत लेते थे, वो उस रिश्वत में से हिस्सा लेने लगा।
तो सम्राट के इस फिकल माइंडेडनेस यानी कि एक अनिश्चित रवैया, एक ढुलमुल रवैया और शक्की व्यवहार से परेशान होकर और राज दरबार में चलने वाले लगातार झगड़ों से परेशान होकर निज़ाम उल मुल्क ने क्या किया, जो उस समय का सबसे शक्तिशाली सामंत था, उसने फैसला किया कि वो अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करेगा। 1722 ईस्वी में वो वजीर बन गया और प्रशासन को सुधारने के लिए उसने जोरदार कोशिशें की। अब उसने फैसला किया कि वो सम्राट को और पूरे साम्राज्य को अपनी किस्मत पर छोड़ देगा, यानी अब वो आगे कुछ सुधारने की कोशिश नहीं करेगा, बल्कि उसने अपने भाग्य को आजमाने का फैसला किया।
अक्टूबर 1724 में उसने अपने ऑफिस को यानी अपने पद को छोड़ दिया और साउथ की तरफ निकल पड़ा, डेक्कन में हैदराबाद नाम के स्टेट को बनाने के लिए। उसका चले जाना ये एक चीज़ का प्रतीक था कि अब उस साम्राज्य से वफादारी और सद्गुण निकल के जा चुके हैं। उसके बाद से ही मुगल साम्राज्य का टूटना शुरू हो गया। इसके बाद जो दूसरे शक्तिशाली और महत्वाकांक्षी सामंत थे, उन्होंने अपनी ऊर्जा कहाँ इस्तेमाल करनी शुरू की? अपने सेमी इंडिपेंडेंट स्टेट्स बनाने के लिए, यानी पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं तो कम से कम कुछ हद तक स्वतंत्र अपने अपने स्टेट्स बनाए जा सके। जो खानदानी नवाब थे, जिनकी दिल्ली के सम्राट के प्रति एक नाम मात्र की निष्ठा थी, बस नाम के लिए वफादारी थी, वो ऐसे देश के कई भागों में उठ खड़े हुए, जैसे कि बंगाल में, हैदराबाद में और अवध में और पंजाब में। हर जगह पर जो छोटे जमींदार थे, राजा थे और नवाब थे, उन्होंने अपने विद्रोह और अपनी स्वतंत्रता का झंडा बुलंद कर दिया, यानी विद्रोह किया और स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। जो मराठा सरदार थे, उन्होंने उत्तर की तरफ अपना साम्राज्य बढ़ाना शुरू किया और मालवा, गुजरात और बुंदेलखंड को कब्जे में ले लिया। फिर 1738 और 39 में नादिर शाह उत्तर भारत के मैदानों में आ पहुंचा और उसके सामने इस मुगल साम्राज्य ने घुटने टेक दिए।
नादिर शाह एक चरवाहे से एक शाह यानी राजा बना था। और कैसे बना था? उसने पर्शिया के यानी जो प्रेजेंट ईरान है, वो कंटिन्यूसली टूटता जा रहा था और उसकी परिस्थिति गिरती जा रही थी। उस चीज़ से पर्शिया को बचाकर वो राजा बना। 18वीं सदी की शुरुआत में पर्शिया में एक शक्तिशाली फार फ्लंग एम्पायर यानी बहुत पहले से चले आ रहे साम्राज्य सफावी वंश के बहुत ही कमज़ोर शासन के अंडर था। इसे भीतरी विद्रोह और बाहरी आक्रमणों से खतरा था। पूर्व की तरफ अब्दाली कबीलों के लोगों ने रिवोल्ट किया यानी विद्रोह किया और हेरात पर कब्जा कर लिया। और जो गलजाई कबीले के लोग थे उन्होंने कांदाहार को राज्य से अलग कर दिया। उत्तर की तरफ और पश्चिम की तरफ भी इसी तरह के रिवोल्ट्स हुए उस समय के पर्शिया में। उस समय के जो कट्टर शिया थे, सुन्नीस को धार्मिक आधार पर मार डाला, जिसके कारण विद्रोह शुरू हो गया। यहाँ पर मुल्लाओं को मौत की घाट उतारा गया, मस्जिदों को तोड़ दिया गया और अस्तबल बना दिया गया और जितने भी धार्मिक कार्य थे सब नष्ट कर दिए गए। 1721 में कांदाहार में जो गलजाई मुखिया था उसका नाम था महमूद, उसने पर्शिया पर आक्रमण किया और इस्फ़हान पर कब्जा कर लिया, जो कि उस समय का कैपिटल था, उस समय की राजधानी थी।
रशिया जो कि उस समय पीटर द ग्रेट के अंडर था, उन्होंने दक्षिण की तरफ जाने का फैसला कर रखा था, यानी कि ईरान की तरफ जाने का। पीटर ने जुलाई 1722 में पर्शिया पर आक्रमण किया और जल्दी ही पर्शिया को मजबूर किया कि वो अपने कई राज्यों को, अपने कई प्रोविंसेस को रशिया के हवाले कर दे, जो कि कैस्पियन सी पर थे, यानी कैस्पियन सागर में थे, जिनमें बाकू का शहर भी आता है। टर्की, जो कि उस समय तक अपने ज़्यादातर यूरोपियन अधिकार क्षेत्र को खो चुका था, यानी यूरोप में जो भी हिस्से टर्की के अंडर में थे वो उसे खो चुका था, तो टर्की ने भी पर्शिया के इस नुकसान में से अपना फायदा निकालने का सोचा। 1723 के बसंत में टर्की ने पर्शिया पर युद्ध की घोषणा की और जल्दी ही जॉर्जिया के थ्रू होते हुए साउथ में चला गया। जून 1724 में रशिया और टर्की ने एक संधि में साइन किया, जिसमें उन्होंने पर्शिया के उत्तरी और ज़्यादातर पश्चिमी हिस्सों को अपने बीच बांट लिया। ऐसे समय में 1726 में नादिर शाह उभर के आया। वहां के जो शासक थे तामास्प के एक मेजर सपोर्टर के तौर पे और शासक के एक बहुत अच्छे कमांडर के तौर पे उभर के आया। 1729 में नादिर शाह ने अब्दालीस को हराकर हेरात को वापस लिया और गलजाइस को भी निकाल दिया इस्फहान से और मध्य और दक्षिणी पर्शिया से। उसके बाद टर्की से भी एक बहुत बुरा और एक लंबा युद्ध चला और उसने टर्की को मजबूर किया कि उसने जितने भी पर्शिया के हिस्से जीते थे वो उन सबको वापस करे। 1735 में नादिर शाह ने रशिया के साथ एक संधि पर साइन किया, जिसमें उसने रशिया के कब्जे के सभी क्षेत्र वापस ले लिए। अगले ही साल आखिरी सफावी रूलर्स को हटा दिया, यानी सफावी वंश के आखिरी शासक को हटा दिया और खुद को शाह घोषित कर दिया, यानी राजा बन गया। आने वाले कुछ सालों में उसने कांदाहार के हिस्सों को वापस से जीत लिया।
नादिर शाह भारत के प्रति भारत की अपार धन संपदा के कारण आकर्षित हुआ था, जिस कारण के लिए भारत प्रसिद्ध था, यानी भारत अपनी धन संपदा के कारण पूरी दुनिया में प्रसिद्ध था और इसीलिए नादिर शाह के ध्यान में इंडिया आया। लगातार चलने वाले अभियानों ने, यानी जो लगातार लड़ाइयाँ हो रही थी पर्शिया में, उसके कारण से पर्शिया यानी प्रेजेंट ईरान लगभग दिवालिया हो चुका था। मतलब कहने को उसे आप दिवालिया कह सकते हैं। उनके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं बचा था। और उसकी जो भाड़े की आर्मी थी, यानी जो सिर्फ पैसों के बल पे चलती थी, उनको मेंटेन करने के लिए पैसों की जरूरत थी। और इसका एक हल नादिर शाह के दिमाग में आया, स्पॉइल्स फ्रॉम इंडिया, यानी इंडिया से लूट करना।
इंडिया के पास इतना धन था, यदि इंडिया से लूट लिया जाए तो वो पैसा नादिर शाह के काम आ सकता था। ये बात उसके दिमाग में आई। और ठीक उसी समय मुगल साम्राज्य की जो विजिबल वीकनेस थी, यानी उनकी जो कमजोरी नजर आती थी, उनकी कमजोरी इतनी थी, मुगल साम्राज्य इतना कमजोर हो चुका था कि वो पूरी दुनिया में सबको दिखने लगा था। इस कारण से ये लूट नादिर शाह को संभव लगी। 1738 के अंत में नादिर शाह भारतीय इलाके में घुस आया, बिना किसी विरोध का सामना किए हुए। यानी कि वो जिस जगह से घुसा था, उत्तर पश्चिमी एरिया से, वहां पर कोई सुरक्षा व्यवस्था ही नहीं थी। कई सालों तक उत्तर पश्चिमी इलाके की सुरक्षा को नेग्लेक्ट किया गया था, उस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया गया था। जब तक दुश्मन लाहौर तक नहीं आ गया तब जाके इस खतरे का आभास किया गया। उससे पहले तक इस खतरे की तरफ किसी ने ध्यान नहीं दिया। उसके बाद दिल्ली को बचाने के लिए बहुत जल्दबाजी में तैयारियां की गई थी, पर उस समय के जो जागीरदार थे, जो कि गुटबाजी का शिकार हो चुके थे, उन्होंने दुश्मन को देखते हुए भी एकजुट होने से मना कर दिया। यहाँ तक कि वो सुरक्षा के लिए किसी एक प्लान पर भी सहमत नहीं हुए और अपने किसी कमांडर पर भी सहमत नहीं हुए, यानी कौन लीड करेगा इस बात पर उनमें अग्रीमेंट नहीं हो पाया, सहमत नहीं हो पाए। तो फूट, खराब नेतृत्व और आपस में होने वाली ईर्ष्या और अविश्वास, इनका नतीजा अगर हार नहीं होता तो और क्या होता। इनका नतीजा हार के सिवाय कुछ नहीं हो सकता था। यानी उनमें फूट पड़ी हुई थी, उनका कोई एक अच्छा नेतृत्व नहीं था, वे सब आपस में जलते थे और कोई किसी पर भरोसा नहीं करता था, कोई किसी का साथ नहीं दे सकता था। तो ऐसे में हार होना स्वाभाविक था। दोनों आर्मीज यानी नादिर शाह की आर्मी और मुगलों की आर्मी 13 फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को करनाल में मिली, जो कि अभी हरियाणा में है। यानी करनाल में उनके बीच युद्ध हुआ। और जो इन्वेडर था नादिर शाह, आक्रमणकारी था, उसने मुगल आर्मी को एक क्रशिंग डिफीट दी, यानी हराया ही नहीं बल्कि बुरी तरह से हराया, मतलब कि कुचल दिया। बादशाह मोहम्मद शाह को बंदी बना लिया गया और नादिर शाह ने दिल्ली की तरफ मार्च किया, दिल्ली की तरफ निकल पड़ा। शाही राजधानी में जाकर यानी दिल्ली जाकर नादिर शाह ने आम लोगों का, सिटीजन्स का एक टेरिबल मैसाकार किया, यानी भयंकर नरसंहार किया। क्यों? क्योंकि नादिर शाह के कुछ सिपाहियों को मार दिया गया था। युद्ध में जो नादिर शाह के कुछ सिपाही मारे गए थे, इसका बदला लेने के लिए उसने दिल्ली में आम जनता का नरसंहार किया। ये जो लालची आक्रमणकारी था यानी नादिर शाह, उसने शाही खजाने को अपने अधिकार में ले लिया और साथ में दूसरी जो शाही चीजें थी उन पर भी अपना अधिकार जमा लिया। यानी राजभवन की जितनी भी चीजें थी, महंगी चीजें और साथ में धन संपत्ति, सब उसने अपने कब्जे में ले ली। और जो उस समय के लीडिंग नोबल्स थे, यानी सामंत थे, रईस थे, उसने उनसे नजराने वसूल किए, यानी वसूली की उनसे। और दिल्ली के जो धनी लोग थे उनको लूटा, यानी उसने भयंकर लूट मचाई। उसकी कुल लूटी गई संपत्ति का अनुमान लगाया जाए तो वो बनती है सत्तर करोड़ रुपए। सत्तर करोड़ रुपए के लगभग उसने संपत्ति भारत से लूटी और इसी कारण से उसके अपने राज्य में उसने तीन साल के लिए कर व्यवस्था ही खत्म कर दी। यानी कि उसके पास इतना पैसा जमा हो गया था कि तीन वर्षों के लिए उसे कर लेने की जरूरत ही नहीं पड़ी। वो अपने साथ मशहूर कोहिनूर डायमंड, कोहिनूर हीरा और शाहजहां का मयूर सिंहासन अपने साथ ले गया, उस सिंहासन में जिसमें रत्न जड़ित थे, यानी कोहिनूर डायमंड और शाहजहां का मयूर सिंहासन भी वो अपने साथ ले गया। साथ ही उसने मोहम्मद शाह को, यानी उस समय का जो बादशाह था, उसे मजबूर किया कि सिंधु नदी के पश्चिम के इलाके उसे यानी नादिर शाह को दे दिए जाएं। नादिर शाह के आक्रमण ने मुगल साम्राज्य को भारी नुकसान पहुंचाया। इससे मुगल साम्राज्य के सम्मान को, प्रतिष्ठा को अपूरणीय क्षति हुई और साम्राज्य की जो कमजोरियां थी मुगल साम्राज्य की, वो उन्होंने सामने ला दी। किनके सामने? मराठा सरदारों के सामने और साथ ही में जो विदेशी कंपनियां थी, विदेशी व्यापारी कंपनियां थी जो व्यापार करने आती थी, उनके सामने। कुछ समय के लिए पूरा का पूरा प्रशासन ही लकवाग्रस्त हो गया, यानी पूरा प्रशासन चलना लगभग बंद हो गया था। नादिर शाह के इस आक्रमण ने जो राजसी वित्त व्यवस्था थी उसे पूरी तरह से नष्ट कर डाला और पूरे देश के आर्थिक हालात को भी बुरी तरह से प्रभावित किया। इसका नतीजा ये हुआ कि जो कंगाल हो चुके जागीरदार थे, सामंत थे, उन्होंने किसानों को ऑप्रेस करना, किसानों को अत्याचार करना शुरू किया और उनसे मनमाना लगान वसूल करना शुरू किया ताकि जो धन दौलत वो गंवा चुके थे वो उसे वापस पा सके। जो धनी जागीरें थीं, यानी जिन जागीरों में ज्यादा पैसा था, उसके लिए उन जागीरदारों में आपस में लड़ाई होने लगी। और साथ ही में जो हाई ऑफिसेस थे, ऊंचे पद थे, उनके लिए भी उनमें ऐसी लड़ाई होने लगी जो इससे पहले कभी नहीं हुई थी। काबुल की क्षति ने, यानी काबुल के हाथ से निकल जाने के कारण और सिंधु नदी के पश्चिमी भागों के हाथ से निकल जाने के कारण पूरे साम्राज्य पर फिर से खतरा मंडराने लगा था। कौन सी दिशा से? उत्तर पश्चिमी दिशा से, क्योंकि काबुल और सिंधु नदी के पश्चिम वो एक वाइटल लाइन ऑफ डिफेंस थी, यानी सुरक्षा की एक महत्वपूर्ण पंक्ति थी जो सामने से हट चुकी।
हालांकि ये आश्चर्य की बात है कि नादिर शाह के चले जाने के बाद कुछ समय के लिए ऐसा लगा जैसे साम्राज्य की शक्ति वापस से आने लगी है। हालांकि उनके कंट्रोल में, उनके अंडर जितना भी एरिया था वो पहले से काफी कम हो चुका था, यानी मुगल साम्राज्य के अंदर जितना क्षेत्र था वो पहले से कम हो गया था। ये डिसेप्टिव था, भ्रामक था और सतही था, यानी सिर्फ सतह पर देखने में लगता था कि मुगल साम्राज्य फिर से ठीक हो रहा है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं था। 1748 में मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद जो बेईमान और सत्ता के भूखे पावर हंग्री जागीरदार थे, उनके बीच में बहुत कटु संघर्ष यानी बहुत बेकार संघर्ष शुरू हुए और यहाँ तक कि गृह युद्ध भी शुरू हो गया। और हम जानते हैं कि उस समय उत्तर पश्चिम की सुरक्षा काफी कमजोर हो चुकी थी। इसके कारण नादिर शाह के जो काबिल सेनापतियों में से एक था, अहमद शाह अब्दाली, उसने लगातार आक्रमण किए, जिसके कारण से साम्राज्य और भी तहस-नहस हो गया। अहमद शाह अब्दाली ने अपने मालिक के यानी नादिर शाह के मरने के बाद में अफगानिस्तान पर अपनी सत्ता कायम की थी। 1748 से 1767 के बीच में अब्दाली ने कई बार और लगातार उत्तरी भारत पर हमला किया और यह हमला उसने दिल्ली से लेकर मथुरा तक किया था। 1761 में उसने पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठाओं को हरा दिया, जिससे मराठा मुगलों को हराकर देश में अपना साम्राज्य विस्तार नहीं कर पाए। हालांकि उसने भारत में कोई नया अफगान साम्राज्य स्थापित नहीं किया। वो यानी अब्दाली और उसके उत्तराधिकारी पंजाब को ज्यादा समय तक अपने पास नहीं रख पाए, क्योंकि सिख सरदारों ने उसे वापस ले लिया था। नादिर शाह और अब्दाली के आक्रमणों के कारण और मुगल जागीरदारों के अपने में ही चलने वाले आत्मघाती संघर्ष के कारण उसका नतीजा ये हुआ कि 1761 तक मुगल एम्पायर प्रैक्टिकली कोई अखिल भारतीय साम्राज्य नहीं रह गया था। इसका अर्थ है कि पूरे भारत में सिर्फ नाम का मुगल साम्राज्य था, लेकिन वास्तव में वो केवल दिल्ली तक सिमट कर रह गया था। मुगल साम्राज्य दिल्ली तक ही सिमटा हुआ था। यहाँ तक कि दिल्ली में भी रोज हंगामे और दंगे, लड़ाइयाँ इत्यादि हुआ करती थी, यानी दिल्ली में भी शांति नहीं थी। मुगलों के जो उत्तराधिकारी थे उन्होंने भारतीय साम्राज्य को पाने के लिए कोई कोशिशें करना छोड़ दिया था। हालांकि जो अपने पास सत्ता और पावर रखना चाहते थे, ऐसे कई लोग मुगलों के नामों के पीछे छिपकर राज किया करते थे। उन्हें ये यूजफुल आइडिया लगा और इसी कारण से मुगल वंश नाम मात्र के लिए दिल्ली के सिंहासन पर बना रहा, क्योंकि वो मुगल वंश के नाम के पीछे छिपकर खुद राज किया करते थे। 1759 में गद्दी पर बैठा शाह आलम द्वितीय, वो अपनी सत्ता के शुरुआती दिनों में एक जगह से दूसरी जगह तक घूमता रहा और राजधानी से दूर रहा, क्योंकि उसे अपने ही वजीर से अपनी जान का खतरा था। हालांकि इसमें कुछ काबिलियत थी और काफी हिम्मत थी, लेकिन साम्राज्य की हालत पुनरुद्धार से कहीं खराब हो चुकी थी। 1764 में उसने बंगाल के मीर कासिम के साथ मिलकर और अवध के शुजाउद्दौला के साथ मिलकर अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। इस युद्ध का नाम था बैटल ऑफ बक्सर, बक्सर की लड़ाई, और इसमें ये लोग अंग्रेजों से हार गए। उसके बाद कई सालों तक शाह आलम द्वितीय ईस्ट इंडिया कंपनी के पेंशनर के रूप में इलाहाबाद में रहा, यानी वो दिल्ली छोड़कर इलाहाबाद में रहा और ईस्ट इंडिया कंपनी से पेंशन मिला करती। 1772 में उसने ब्रिटिश आश्रय को त्याग दिया और मराठाओं के संरक्षण में वापस दिल्ली की तरफ आया। ब्रिटिश ने 1803 में दिल्ली पर कब्जा कर लिया और तब से लेकर 1857 तक, यानी 1857 की क्रांति तक, जब तक कि मुगल साम्राज्य, मुगल वंश खत्म नहीं हो गया पूरी तरह से, तब तक मुगल सम्राटों को सिर्फ अंग्रेजों का राजनीतिक मोहरा बनाकर रख दिया गया, यानी कि शासन करते थे अंग्रेज और उनका चेहरा बने रहते थे मुगल एम्परर्स। 1759 में ही मुगलों की मिलिट्री पावर लगभग खत्म हो चुकी थी। वो मिलिट्री पावर के रूप में, यानी सैन्य शक्ति के रूप में जाने जाने बंद हो गए थे। लेकिन उसके बावजूद भी मुगल राजतंत्र बना रहा, क्योंकि जनता के दिमाग पर उनकी छाप इस तरह की थी कि वो अभी भी मुगल साम्राज्य। फ्रेंड्स, इस वीडियो के लिए इतना ही। इसके आगे का चैप्टर हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे और वो वीडियो मिस न करें इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। नमस्कार।